असलाम लेकों स्टूडेंस वेलकम तो फेरी पब्लीक गल्स हैस्कूल आज मैं आपको क्लास वन का जो है काउंडाम के लेक्चे डिल्वर करूंगी इसमें हमारे पास है लेक्चे नमबर फॉर लुक एट पूफ पेज़ नमबर सेवन इसमें देखें सबसे पहले हैं हमने नमबर लाइन हमें दिये हुए सबसे पहले इसका इसलशे सूंसर क्यिसमरों करने देखें सबसे सबसे पहले आपने क्या करना हैं हमने इसको बेक ने बेकवर काउंटिंग हम जैसे कउन रीड करते हैं वैसे छे को बैकवर के आना है hundred like सलिय mom कर 제가 something from चाहले वारां से को आपया हैकर करें तो निवह से छोड़ें गहां। पैंसिल आपके तो कुनी है वह हमारा आंसर है देखें तो मारा आंसर क्या है टू शेवन माइनस फाइफ इक़र टू तू हमारा आंसर है इस तरह से आपको ने जो सारे है एच तक लोने क्वेस्टन दिए यह सोल्व करने निया नेक्स तरह इस ट्रैक दा फॉलविंग यह बहुत रीजी को स्ट्राइब से यहां पर सबसे पहले हैं वान तू थ्री एंड फॉर देखें नीचे देखें वान तो हमने वान जो है जो है उपर डिजट होगा उतनी हमने लाइन से यहा यहां पर हम लोगोंने 3 राइट करना है इसी तरह से देखिये 10-3 10 हमने लाइन लाइन से लिए उसके बाद उसमें से 3 लाइन करें नहीं जो पीछे लाइनस बचेंगे उनको काउंट करके यहां पर राइट कर देने तरह स्टूडैंस पे नमबर है 8 पे नमबर 8 पे है do you remember zero zero के बारे में या मैं मैं आप थोड़ा सो concept कोंगी देखें students I mean has four soft toys in a bag I mean has put no more toys in the bag देखें सबसे पहले क्या है four plus zero four plus zero is equal to four student जो zero की value होती है वो nothing zero की कोई value नहीं होती है जहां पर zero में प्लस क्या addition का या फिर सब्स्ट्रेक्शन का कोई भी question हो उसमें जो है जब zero आजाए तो हमारा answer same रहता है जो हमारा पास डिजट होता है क्योंकि zero की कोई value नहीं होती इसी तरह से next आजाए पेर नमबर नाइन पेर नमबर नाइन में है making 10 add the following यह जो देखें नमबर नमें में आपको पीछे पेर नमबर सेनल पे मैं आपको नमबर लाइन सिखा चुकिए उससे हैस्ट्रीज आपने लिए तो है इस बस्टन सारे solve कर लेने हैं देखें आपकी 10 फिंगर्शा है आपकी 10 फिंगर्स आंपको प्लस करने से मर पास 10 आंक को प्लस करने से मारे पास 10 answer है देखें example में जैसे इन्होंने बताय हुए 6 and 4 6 and 4 अगर हम 6 में 4 plus कर दे तो हमारे पास 10 का group बन जाएगा इसी तरह से अगला जो उन लोगोंने digit लिया है देखें 9 है और 9 के साथ 9 plus 1 is equal to 10 तो इसी तरह से आपने ऐसे pairs बनाने हैं जिनको प्लस करने से हमारे पास answer 10 9 देखें जैसा के भी यहां पे है 9 and 1 तो हम यह pair लेंगे 9 plus 1 इसका एक pair बना लेंगे और इसमें हमने color करने है मैं आपको बार बार बता लिए हमने ऐसे digit लेने हैं जिनको प्लस करने से हमारा 10 answer आता हो तो फिर ही हमारा question जो है वो solve होगा देखें जैसे यहां पे है 7 7 के साथ हम लेंगे 3 7 plus 3 is equal to 10 इसी तरह से इसका एक pair बन जाएगा और next आजाए next है 5 plus 5 तो इसको अगर हम इसका pair बना दे तो इसका भी हमारा जो answer है 10 आएगा इस तरह से हमने ऐसे डिजिट लेने हैं जिनको प्लस करने से हमारा पास 10 answer है वो आप लोगों ने ऐसे column बना लेने और उनको फिर उनमें color करने है next आदे हैं page number 11 page number 11 पे है do you remember big or small in each pair color the smaller one blue and the bigger one red यहां पे क्या करने हैं देखें यहां पे हमने two pictures देखें हैं उनको ने काया जो हमारे पास smaller है smaller उसमें हमने blue color करने है और जो bigger है उनमें red color करने है इसी तरह से यहां पे जो smaller है उसमें blue color होगा और जो bigger है उसमें red इसी तरह से आप यह जो सारह है solve करने है number C में भी same जो आपको विगर और स्मॉलर के स्पैल याद कर लेने हैं। पर चाहिएं चाहिजिनी लिग अंधिल करनेंस करने हैं इस दरा से को में अंभी यृण जो आपको जैसा कि बता चुकित हुआ हम्हारी स्मॉल बड़िक है उसमें ब्रोख लिलर करना है और जो भी गर उसमें इसी तरह से आप और इंड में कलर्द करना है जो स्माइब यों में कि शूटर आप लोंगर ऊंगर नियां निमित फॉर्टीन उमें अपर वाम भान बimon के शुर्टे जोंध करें हैं। यहां पर देखें उन्होंने शोटर जो है बलून ड्रा कर दिये आप लोगोंने लोंगर ड्रा करना है लोंगर भी आप लोगोंने बलून ड्रा किया हुआ है इससे आप लोगोंने बड़ा बलून ड्रा करना है और यहां पे फिर आपने लोंगर के spell राइट करने है इस तरह से यहाँ पे 먹 ढोंगर जो है ट्रा किया हुए है आप छोल ठाने उन्हें अगे लो बड़ी साइज में द्राकरना है उसल स्टाइफ करना है नेकस्ट आजायें यह पेज पिस टूटा रहे हैं तो समें गौलर करना है आपने पर नहीं है आप लोगों ने जो टॉलर के श्राइट कर दिने। आँप जो भूति करना दश्र कँभता हैं और जो Shepherd ऑप करना जो चालिए प्र को सिक्ष्टिण का पेर दीके लिए पिलिय गलोच प्लेस ड्यूक्त करणी उन्हें यह यहां पर एक box उन्होंने दिया हुए हर box में 10 pencils है देखें एक box है उसमें 10 pencils है one box hold 10 pencils तो इसमें हमने देखना है 10 क्या है और ones क्या है देखें student यह जो 10 का जो मरपास one है यह हम इसको call करेंगे 10 और जो zero मरपास आ रहा है उसको call करेंगे ones next राजा है number a पे है देखें उन्होंने यहां पर हमें एक group दिया हुए pencils का हर group के अंदर जो है 10 pencils student जो one 10 होते है वो one के is equal होते है तो यहां पर एक group उन्होंने दिया हुए 10 pencils का और plus one और साथ में एक separate pencil दी हुए यह देखें 10 plus अब यह जो bundle है 10 का इसको plus करेंगे one के साथ is equal to 11 अब इन दोने में से हमने देखना है हमारा जो 10 कौन सा है और one's कौन सा है देखें जो one है देखें यह 11 का जो one है हमारे पास यहां पर देखें उन्होंने किया हुए one हमारे पास ten है and ones में भी हमारे पास one ही है इसी तरह से नंबर बी पे है देखें उन्होंने एक पैंसिल्स का ग्रूप दिया हुए हर ग्रूप में हमारे पास ten pencils है जो ten है वो one case equal होता है तो देखें साथ में separate two passes है हमने क्या करना है 10 प्लस 2 10 11 and 12 तो 12 हमारा यहां पर आंसर होगा 12 में से हमने देखना है जो हमारे one है वो ten है और जो two है वो ones है इसी तरह से आपने यह सारे columns जो है solve कर लेना है यहां तक next आजाए page number 17 आपने इसे करा से solve कर लेना है पार्ट three पर आजाए write these numbers in tens and once one has been done for you यहां पर लोग ने हमें numbers दिए हुए हमने उनको 10 में write करना है जैसे देखें example में 11 है 11 का जो one हमारे पास है 10 जो first वाला हमारे digit है वो 10 होगा और जो second वाला वो ones होगा देखें जो one ten and one one next आजाए 13 इस में से जो हमारा ten है वो है one one ten and three one इसी तरह से आपने जो सारे है solve कर लेने है page number 18 page number 18 पर भी same ऐसी देखें write the number that is यहां पर उन्होंने क्या किया देखें one ten two ones यहां पर उन लोगों ने हमें orders में write कर दी हैं हमने जो हैं इनके numbers write करने हैं देखें जैसा कि example में है one ten and two ones इसी तरह से one ten and five ones अगर इसको प्लस करें तुमारे पास 15 आएगा इसी तरह से आपने यह सारे column जो है solve कर लेने हैं नेक्स आजाएं पेरिंग नमबर 19 पेरिंग नमबर 19 पे क्या है देखें look at the book this is an abacus it has two roads यह जो देखें उनने यहां भी हमें जो abacus दिया हुए the road on the left is for ten जो left हमारा road है वो हम use करेंगे tens के लिए और जो right है उसको हम ones के लिए use करेंगे next आजाए रिदा adds beads to the abacus there is one beads on the tenths road जो ten का road है उसमें उसने one beads देखें there are four beads on the ones road जो ones का road है उसमें उसने four beads ड्रा किये हुए है तो हमने tens और ones कैसे मलूम करने हैं देखें tens मैंने आपको बताया था जो tens होता है वो one के equal होता है हमारा पास तो देखें यहां पे है ten ten plus and four तो हमारा पास आगया 14 इसी तरह से next आ जाए what number does the abacus show right in the box देखें यहां पे उन्होंने हमें abacus देए हुए हमने करना क्या है देखें tens का column है उसको देखने है उसके बाद जो ones के है उसमें 10 के column में हमारा पास क्या है one 10 के column में हमारा पास one beads है next है ones के देखें इसको count करें one two three four five six तो यह हमारे पास one और six यह 10s है हमारे पास 10 प्लस 6 तो हमारे पास हो जाएगा 16 16 देखें उन्होंने बॉक्स में राइड किया हुआ है इसी तरह से नमबर B पे हैं देखें 10s में हमारे पास है और बैकरस के अंदर उन लोगोंने 1 पीर्स है देखें जो 10s है और next 1s में हमारे पास क्या है 2 तो 10 प्लस 10 11 12 यहां पर हमारा आंसर है 12 इसी तरह से नमबर C पे है देखें 10s में 1 है और 1s में भी 1 है तो 10s हमारा जो होता है वो 10 के इकवल होता है तो 10 प्लस 1 is equal to 11 11 हमारा आंसर है इसी तरह से यह आपने सारे जो हमारे बैकरस सोल्व कर लेने हैं next page पे यह पीर पीर नमर 20 पर यह सा आपको help करेगा box के अंदर number name write करने में देखें जैसे यहाँ पर है 10 10 का जो 1 है और यहाँ पर 1 का है 1 2 3 जो मैंने आपको पताया जो 10 होता है वो 10 के इकुल होता है 10 10 plus 3 10 11 12 and 13 13 नमबर यहाँ पर write कर देना है इसी तरह से next है 2 है हमार पास यह 10 में 2 write किया है 0 में देखें कुछ नदर आ रहा है यहाँ पर है nothing nothing means 0 यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो इसका हमारा answer होगा देखें जब हमार पास 2 10 हो गया तो 2 10 is equal होते है 20 के तो यहाँ पर 20 के spell write करे नेक्स पीज पर आजाएं page number 20 पर क्या है counting in 10s write the missing numbers and learn the number names यहाँ पर हमने number name write करने हैं देखें यहाँ पर उन्होंने कुछ blocks हमें दिये हुए है stock देखें number first पर है one struck of 10 जो यह one है one struck है वो हमारे पास 10 के equal है इसके अंदर 10 blocks हैं इस तरह से next देखें next हमें 2 दिये हुए हमें 2 stock of 10 is equal to 20 तो यहां भी मार पास आएगा 20 next है 3 stock of 10 is equal to 30 यहां पर हमने 30 write करना है इसी तरह से यह जो सारे हैं आपने solve कर लेने हैं तो students आज का जो मेरा lecture था यहीं तक था उमीद करती हूँ उमीद करती हूँ आपके lecture जरूर समझ आया होगा आप इसको जो मैंने आपको homework assign किया उसको अगर में जरूर करें so next मिलेंगे हम अपने lecture के साथ अब तक के लिए इल्ला हाफूज